हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है कपिल और स्वागत है आप सभी का 4apki Success में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम आपके लिए gk gs के सुपर सेलेक्टेड 25 एमसीक्यूज को लेकर आए हैं। ये वो क्वेश्चन है जो पिछले किसी न किसी एग्जाम में पूछे गए हैं और आगे भी आपके आने वाले एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, तो इसलिए आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा और इन्हें याद कर लीजिएगा। ठीक है, अगर आप इस वीडियो का फ्री पीडीएफ फाइल डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल 4apki Success ज्वाइन कर इसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करने का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। ओके, तो चलिए अब क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो यहाँ पर हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, गर्भ में पल रहे बच्चे को पोषण निम्न में से किस माध्यम से प्राप्त होता है? आंसर है प्लेसेंटा के माध्यम से। देखिए, प्लेसेंटा को हिंदी में गर्भनाल कहते हैं। तो प्लेसेंटा या गर्भनाल जो है माता के गर्भ में होता है, जो शिशु के नाभि से जुड़ा होता है, तो इसी के माध्यम से जो है गर्भ में पल रहे बच्चे को पोषण प्राप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, पुस्तक नेचुरेलिस हिस्टोरिया के लेखक कौन है? तो पुस्तक नेचुरेलिस हिस्टोरिया के लेखक है प्लिनी। पुस्तक नेचुरेलिस हिस्टोरिया के लेखक कौन है? तो इसके लेखक प्लिनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, सूर्य की किरणें किस प्रक्रिया द्वारा पृथ्वी पर पहुंचती हैं? तो देखिए, सूर्य की किरणें या सूर्य की उष्मा जो है ये पृथ्वी पर विकिरण प्रक्रिया द्वारा पहुंचती है। विकिरण प्रक्रिया द्वारा सूर्य की किरण को या सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी पर पहुंचने में औसतन कितना समय लगता है? तो सूर्य की प्रकाश को पृथ्वी पर पहुंचने में औसतन आठ मिनट औसतन आठ मिनट सोलह दशमलव छः सेकेंड का समय लगता है। ठीक है, सूर्य के प्रकाश को जो है पृथ्वी पर पहुंचने में औसतन आठ मिनट आठ मिनट सोलह दशमलव छः सेकेंड का समय लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, थर्म किसका यूनिट है? तो थर्म किसका यूनिट है? तो यह ऊष्मा का यूनिट है। इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। थर्म किसका यूनिट है? तो यह ऊष्मा का यूनिट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, वायसराय जिसके कार्यकाल में मुस्लिम लीग की स्थापना हुई थी। तो वह वायसराय कौन था जिसके कार्यकाल में मुस्लिम लीग की स्थापना हुई थी? तो वह वायसराय था लॉर्ड मिंटो द्वितीय। देखिए, लॉर्ड मिंटो द्वितीय का कार्यकाल जो है, इसका कार्यकाल उन्नीस सौ पाँच, उन्नीस सौ पाँच से लेकर उन्नीस सौ पाँच से लेकर उन्नीस सौ दस ईस्वी तक था। लॉर्ड मिंटो का कार्यकाल कब से कब तक था? तो इसका कार्यकाल उन्नीस सौ पाँच से उन्नीस सौ दस ईस्वी तक था। इसके समय में ही आगा खां एवं सलीमुल्ला खां के द्वारा ढाका में उन्नीस सौ छह ईस्वी में उन्नीस सौ छह ईस्वी में जो है आगा खां एवं सलीमुल्ला खां के द्वारा ढाका में उन्नीस सौ छह ईस्वी में जो है मुस्लिम लीग की स्थापना की गई थी। किसके कार्यकाल में? लॉर्ड मिंटो द्वितीय के कार्यकाल में। देखिए, इसके कार्यकाल में और भी महत्वपूर्ण घटनाएं हुई थी, जैसे उन्नीस सौ सात ईस्वी में उन्नीस सौ सात ईस्वी में उन्नीस सौ सात ईस्वी में कांग्रेस के सूरत अधिवेशन में कांग्रेस का प्रथम विभाजन हुआ था। इसके कार्यकाल में ही, लॉर्ड मिंटो द्वितीय के कार्यकाल में ही।
और मिंटो मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम जो था, मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम जो कि 1909 ईस्वी में ये हुआ था, पारित हुआ था, तो मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम 1909 ईस्वी 1909 यह भी लॉर्ड मिंटो द्वितीय के कार्यकाल में ही लाया गया था। तो ये सभी महत्वपूर्ण घटनाएं जो हैं लॉर्ड मिंटो द्वितीय के कार्यकाल में ही हुआ था। तो आप इन सभी पॉइंट्स को जो है, जितने भी महत्वपूर्ण घटनाएं अभी मैंने आपको बताया, आप इसे जरूर याद रखिएगा, ठीक है। मुस्लिम लीग की स्थापना 1906 ईस्वी में, उन्नीस सौ सात ईस्वी में कांग्रेस के सूरत अधिवेशन में कांग्रेस का प्रथम विभाजन और 1909 ईस्वी में मार्ले मिंटो सुधार। तो ये सभी घटनाएं जो हैं लॉर्ड मिंटो द्वितीय के कार्यकाल में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, शतवर्षीय युद्ध या सौ साल का युद्ध किनके बीच लड़ा गया था? तो देखिए शतवर्षीय युद्ध जो है यह तेरह सौ सैंतीस ईस्वी, तेरह सौ तेरह सौ सैंतीस ईस्वी से चौदह सौ तिरपन चौदह सौ तिरपन ईस्वी तक लड़ा गया था। तो यह युद्ध किसके किसके बीच लड़ा गया था? तो यह युद्ध इंग्लैंड और फ्रांस के बीच लड़ा गया था, ठीक है। शतवर्षीय युद्ध या सौ साल का युद्ध जो है तेरह सौ सैंतीस से चौदह सौ तिरपन ईस्वी के बीच इंग्लैंड और फ्रांस के बीच लड़ा गया था। यह युद्ध सौ साल से भी अधिक समय तक लड़ा लड़ा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा क्या है? तो अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा क्या है? तो यह 180 डिग्री देशांतर है। 180 डिग्री देशांतर रेखा जो है उसे ही अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, लोथल किस नदी के तट पर स्थित है? तो लोथल लोथल यह किस नदी के तट पर स्थित है? तो यह भोगवा या भोगवा नदी के तट पर स्थित है। देखिए लोथल जो है यह सिंधु घाटी सभ्यता का एक बंदरगाह नगर था, ठीक है। यह पतन नगर था, यह एक बंदरगाह था। लोथल जो था सिंधु घाटी सभ्यता का या हड़प्पा सभ्यता का यह बंदरगाह नगर था। तो लोथल वर्तमान में कहाँ स्थित है? तो यह गुजरात राज्य में स्थित है। गुजरात में भोगवा नदी के तट पर यह स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, वेरीनाग निम्नलिखित में से किस भारतीय नदी का उद्गम स्थल है? तो वेरीनाग जो है यह किस भारतीय नदी का उद्गम स्थल है? तो यह उद्गम स्थल है झेलम का, ठीक है। वेरीनाग जो है यह झेलम नदी का उद्गम स्थल है। देखिए झेलम नदी उत्तरी भारत में बहने वाली एक नदी है जिसका प्राचीन नाम वितस्ता है, ठीक है। झेलम का प्राचीन नाम क्या है? तो झेलम का प्राचीन नाम वितस्ता है। एग्जाम में पूछा जाता है यह क्वेश्चन कि झेलम का प्राचीन नाम क्या है, तो इसका प्राचीन नाम वितस्ता है। और देखिए इसका उद्गम स्थल जो है जम्मू कश्मीर के शेषनाग या वेरीनाग से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, लोहे को जंग लगता है। तो लोहे को जंग किस कारण लगता है? तो लोहे को जंग ऑक्सीकरण के कारण लगता है, ठीक है। लोहे को जंग ऑक्सीकरण के कारण लगता है। लोहे पर जंग लगना कौन सी अभिक्रिया है? तो लोहे पर जंग लगना एक रासायनिक अभिक्रिया है। यह भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि लोहे पर जंग लगना कौन सी अभिक्रिया है, तो यह लोहे पर जंग लगना एक रासायनिक अभिक्रिया है, तो आप इसे भी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, मानव शरीर में पसलियों की संख्या कितनी होती है? तो मानव शरीर में पसलियों की कुल संख्या कितनी होती है? तो मानव शरीर में पसलियों की कुल संख्या 24 होती है, ठीक है। मानव शरीर में पसलियों की कुल संख्या 24 होती है, यानी 12 जोड़े पसलियां जो है मानव शरीर में पाई जाती है, कुल 24 पसलियां।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, सूर्य के प्रकाश से प्राप्त रंगों में किस रंग का विक्षेपण सबसे कम होता है? तो सूर्य के प्रकाश से प्राप्त रंगों में जो है सबसे कम विक्षेपण लाल रंग का होता है। ठीक है, सूर्य के प्रकाश से प्राप्त रंगों में लाल रंग का विक्षेपण डिस्पर्सन जो है सबसे कम होता है। और सबसे अधिक विक्षेपण किसका होता है? तो सबसे अधिक विक्षेपण बैंगनी रंग का होता है और सबसे कम विक्षेपण जो है लाल रंग का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, निम्नलिखित में से कौन सी ऐसी धातु है जो द्रव अवस्था में पाई जाती है? तो इसका आंसर है पारा। पारा पारा को इंग्लिश में मरकरी कहते हैं। तो पारा जो है, पारा एकमात्र ऐसी धातु है जो द्रव अवस्था में द्रव अवस्था में पाई जाती है। ठीक है, तो पारा एकमात्र धातु है, ऐसी धातु है जो द्रव अवस्था में पाई जाती है। कौन? पारा। पारा का संकेत क्या है? तो पारा का संकेत Hg है। पारा का संकेत Hg है। और और वह एकमात्र धातु कौन सी है? देखिए यहाँ पर धातु है, लेकिन वह एकमात्र धातु, वह मात्र वह एकमात्र धातु कौन सी है जो जो द्रव अवस्था में पाई जाती है, लिक्विड फॉर्म में पाई जाती है? तो वह एकमात्र धातु है ब्रोमीन। ठीक है, ब्रोमीन जो है यह एकमात्र ऐसी धातु है जो द्रव अवस्था में पाई जाती है। और यहाँ पर पारा जो है एकमात्र ऐसी धातु है जो द्रव अवस्था में पाई जाती है। ब्रोमीन का संकेत क्या होता है? तो ब्रोमीन का संकेत Br होता है। ठीक है, ब्रोमीन का संकेत Br होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, किसी तत्व के गुणों को प्रदर्शित करता है। तो किसी तत्व के गुणों को कौन प्रदर्शित करता है? तो वह प्रदर्शित करता है परमाणु क्रमांक। ठीक है, किसी तत्व के गुणों को परमाणु क्रमांक प्रदर्शित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, नवजात शिशु की तीन माह तक की आयु के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो देखिए एक नवजात शिशु जो होता है उसकी तीन माह तक की आयु के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो नवजात शिशुओं के तीन माह तक की आयु के अध्ययन को नियोनेटोलॉजी कह, कहते हैं। क्या कहते हैं? नियोनेटोलॉजी कहा जाता है। नवजात शिशुओं नवजात शिशुओं की तीन माह तक की आयु के अध्ययन को नियोनेटोलॉजी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, बैटरी में निम्नलिखित में से किस एक अम्ल का प्रयोग किया जाता है? तो बैटरियों में कौन सा अम्ल, किस अम्ल का प्रयोग किया जाता है? तो देखिए बैटरियों में जो है सल्फ्यूरिक अम्ल का प्रयोग किया जाता है। किस अम्ल का? सल्फ्यूरिक अम्ल का प्रयोग किया जाता है बैटरियों में। रसायनों का राजा किसे कहा जाता है? तो रसायनों का राजा जो है यह भी सल्फ्यूरिक अम्ल को कहा जाता है। ठीक है, रसायनों का राजा किसे कहा जाता है? तो वह सल्फ्यूरिक अम्ल को कहा जाता है। सल्फ्यूरिक अम्ल का रासायनिक सूत्र क्या है? तो इसका रासायनिक सूत्र H two S O four है। H two S O four, H two S O four जो है, H two S O four यह सल्फ्यूरिक अम्ल का रासायनिक सूत्र है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, हेपेटाइटिस बी तथा एड्स को भारत सरकार किस वर्ष तक उन्मूलन का लक्ष्य रखा है? तो इसका आंसर है 2030 तक। देखिए हेपेटाइटिस बी तथा एड्स को जो है भारत सरकार 2030 तक 2030 तक उन्मूलन करने का यानी इसे खत्म करने का लक्ष्य रखा है। हेपेटाइटिस बी और एड्स यह यह किसके कारण होते हैं? तो हेपेटाइटिस बी और एड्स ये दोनों ही रोग जो हैं वायरस के कारण कारण होते हैं, विषाणु के कारण।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18, निम्नलिखित में से कौन सी संसदीय समिति का सदस्य अनिवार्य रूप से सत्ताधारी दल के सदस्यों में से होता है? तो इसका आंसर है इसका आंसर है ऑप्शन डी प्राकलन समिति। प्राकलन समिति में जो है इसके सदस्य अनिवार्य रूप से सत्ताधारी दल के सदस्यों में से होता है। प्राकलन समिति में लोकसभा के, सिर्फ इसमें लोकसभा के सदस्य होते हैं और इसमें जो है लोकसभा के 30 सदस्य होते हैं और इसमें राज्यसभा के सदस्यों को शामिल नहीं किया जाता है। ठीक है, प्राकलन समिति में सिर्फ लोकसभा के सदस्य शामिल होते हैं, इसमें राज्यसभा के सदस्यों को शामिल नहीं किया जाता है। और इसमें कुल कितने सदस्य होते हैं? तो कुल 30 सदस्य होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19, बाइट कंप्यूटर की भंडारण क्षमता दर्शाने का कार्य करता है। एक बाइट में कितने बिट्स होते हैं? तो एक बाइट में एक बाइट में कितने बिट्स होते हैं? तो देखिए एक एक बाइट में जो है 8 बिट्स होते हैं, 8 बिट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 20, ट्यूरिंग अवार्ड किस क्षेत्र से संबंधित है? तो ट्यूरिंग अवार्ड जो है यह किस क्षेत्र से संबंधित है? तो यह कंप्यूटर विज्ञान के क्षेत्र से संबंधित है। यह पुरस्कार जो है ट्यूरिंग अवार्ड पुरस्कार, ट्यूरिंग अवार्ड जो है यह यह विश्व स्तर पर कंप्यूटर विज्ञान के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करने वालों को दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 21, तिब्बत में सांगपो कहलाने वाली नदी कौन सी है? तो तिब्बत में सांगपो कहलाने वाली नदी है ब्रह्मपुत्र नदी। ब्रह्मपुत्र नदी को जो है तिब्बत में सांगपो के नाम से जाना जाता है। ठीक है, ब्रह्मपुत्र नदी को तिब्बत में सांगपो कहा जाता है, सांगपो के नाम से यह जानी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22, सल्तनत का पहला सुल्तान जो अजमेर स्थित ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह पर गया था, तो वह सुल्तान कौन था? तो वह सुल्तान था मोहम्मद बिन तुगलक। मोहम्मद बिन तुगलक जो है यह दिल्ली सल्तनत का पहला सुल्तान था जो अजमेर स्थित ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के दरगाह पर गया था। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का दरगाह कहाँ स्थित है? तो इनका दरगाह अजमेर में स्थित है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 23, किसके सहयोग से बोकारो इस्पात संयंत्र की स्थापना की गई? तो देखिए बोकारो इस्पात संयंत्र की स्थापना जो है सोवियत रूस के सहयोग से की गई थी। सोवियत रूस के सहयोग से जो है बोकारो इस्पात संयंत्र की स्थापना सोवियत रूस की सोवियत रूस के सहयोग से की गई थी। बोकारो इस्पात संयंत्र किस राज्य में स्थित है? तो यह झारखंड राज्य में स्थित है, झारखंड राज्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 24, जल का क्वथनांक कितना होता है? तो जल का क्वथनांक यानी इसका बॉइलिंग पॉइंट कितना होता है? तो इसका बॉइलिंग पॉइंट जो है सौ डिग्री सेल्सियस होता है। देखिए जिस ताप पर जल उबलने लगता है तो उस ताप को जल का क्वथनांक कहा जाता है। तो जल कितने डिग्री सेल्सियस पर उबलता है? तो यह 100 डिग्री सेल्सियस पर उबलता है, यानी जल का क्वथनांक कितना होता है? तो इसका क्वथनांक 100 डिग्री सेल्सियस होता है। लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का क्वेश्चन नंबर 25, गुरुत्वीय त्वरण जी का मान होता है। तो गुरुत्वीय त्वरण स्मॉल जी का मान कितना होता है? तो देखिए गुरुत्वीय त्वरण जी का मान जो है 9.8 मीटर प्रति सेकेंड होता है। कितना होता है? 9.8 मीटर प्रति सेकेंड होता है। गुरुत्वीय त्वरण क्या है? तो गुरुत्वीय त्वरण एक प्रकार का त्वरण है जो हवा में गिरती हुई वस्तु पर लगता है। इसका मान पृथ्वी पर कितना होता है? तो इसका मान पृथ्वी पर 9.8 मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर होता है।
तो फ्रेंड्स, ये थे gk gs के टॉप 25 क्वेश्चन आंसर। अब चलिए बढ़ते हैं क्विज की ओर। लास्ट वीडियो में हमने आपसे क्वेश्चन पूछा था, क्वेश्चन था बीजिंग शीतकालीन ओलंपिक 2022 का शुभंकर क्या होगा। तो लगभग सभी स्टूडेंट्स ने इसका सही जवाब दिया है। तो इसका सही जवाब है बिंग ड्वेन ड्वेन, ठीक है। बीजिंग शीतकालीन ओलंपिक 2022 का शुभंकर क्या होगा? इसका शुभंकर बिंग ड्वेन ड्वेन होगा, ठीक है। तो अब आज के लिए, अब आज के इस वीडियो में आपके लिए क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में मूल कर्तव्यों का उल्लेख है? भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में मूल कर्तव्यों का उल्लेख है? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब आप हमें कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कर दीजिएगा। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.